नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल, आप देख रहे हैं repairing gyaan चैनल। आज की इस video में आप कभी हमें battery को खोलना हो तो उसका हम कौन सा terminal पहले खोलेंगे ये आप जानेंगे और इसके पीछे का रीज़न क्या है वो भी मैं आपको इस video में बताऊंगा। video अच्छा लगे तो video को लाइक करिएगा और चैनल का कंटेंट आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। battery में दो terminal होते हैं, एक negative और एक positive. पहचानेंगे हम कैसे? तो आप जब भी अपने vehicle का battery खोलेंगे तो उसमें लिखा रहेगा कौन सा negative है और कौन सा positive है। इस battery में ये जो ब्लैक वाली वायर है ये ये negative है, ये रेड वाला positive है। तो battery में को हम जब भी ओपन करते हैं तो उसका हम सबसे पहले negative terminal खोलते हैं। ये वाला positive terminal हम पहले नहीं निकालते हैं। इस negative terminal को सबसे पहले खोलने का रीज़न क्या है, क्यों कहा जाता है कि battery का हमेशा negative terminal पहले खोलना चाहिए, तो उसके पीछे जो मेन रीज़न है वो ये है कि ये वाला जो वायर है battery का negative वाला, ये गाड़ी की चेचिस यानी गाड़ी की जो body होती है उससे connect होता है। यह वायर आता हुआ आपको दिख रहा होगा, दो वायर हैं, दोनों ही negative के वायर हैं और ये body के साथ अटैच हैं। यही सेम चीज़ Motorcycle और Scooter ki battery में भी रहता है। तो इस video में जो भी मैं बता रहा हूँ वो Motorcycle और Scooter के लिए भी सेम रहेगा। अब ये जो पूरा negative वाला पॉइंट है ये पूरे गाड़ी में फैला रहता है, साथ में यहाँ पे इंजन से भी इसको connect किया जाता है। ये देखिए, अब जो positive terminal होता है वो कहाँ जुड़ा होता है, तो positive terminal के लिए वायरिंग की जाती है। Vehicle में कई सारे इंस्ट्रूमेंट यानी कई सारे उपकरण होते हैं, उनको वहीं पे positive दिया जाता है और negative के लिए उसको body से जोड़ दिया जाता है। अब कंपनी क्यों हमें negative जो terminal है वो body में जोड़ के देती है, तो उसके पीछे एक सिंपल सा रीज़न है, इससे जो कॉस्ट कटिंग होती है वो बड़ी ही आसानी से हो जाती है, क्योंकि इससे कंपनी का जो negative वायर को जोड़ने का खर्च होता है, negative वायर का जो खर्च होता है वो कम हो जाता है। अब आपको पता होगा कि अगर आप battery का positive terminal और negative terminal को आपस में जोड़ देंगे तो short circuit होगा। वायर अगर पतला है तो short circuit लेट होगा, इतने में वायर पिघलेगा और battery भी आग या ब्लास्ट हो सकता है। अब देखिए, सबसे पहले negative terminal को क्यों खोलना चाहिए, तो जब भी हम terminal को खोलते हैं तो इस तरह का डबल साइडेड रेंच इस्तेमाल करते हैं या फिर ये वाला रेंच यूज में लेते हैं। तो मान लीजिए आप positive terminal को पहले खोल रहे हैं और धोखे से इस रेंच का जो दूसरा साइड है वो body में कहीं टच हो गया, इस तरह का साइड जो है वो मान लीजिए body में टच हो गया, जैसे सपोज करिए ये सबसे नियरेस्ट है, यहाँ पे तो टच हो ही सकता है, इधर भी टच हो सकता है, कहीं पे भी मान लीजिए टच हो गया, अब वो positive के कांटेक्ट में है तो क्या होगा, short circuit हो जाएगा। Short circuit होगा तो क्या होगा, फ्यूज जो है वो जलेगा, और अगर आपकी किस्मत खराब हुई तो फ्यूज तो जलेगा जलेगा, battery भी आपकी खराब होगी। Battery में बहुत ही बहुत ही ऐसा मानिए कि उस पर एक ऐसा इफेक्ट पड़ता है जिससे उसकी जो चार्जिंग कैपेसिटी होती है वो ख़त्म होने लगती है।
तो इसलिए सबसे पहले हम negative terminal को खोलते हैं, ना कि positive terminal को। अब हम वापस बैटरी को फिट करेंगे तो इसका उल्टा होता है, सबसे पहले हम positive terminal को जोड़ेंगे और लास्ट में हम negative terminal को जोड़ते हैं। मैं आपको मल्टीमीटर से चेक करा देता हूँ। तो मैंने एक मल्टीमीटर के प्रॉब को positive में जोड़ दिया है और मल्टीमीटर को मैंने डीसी रेंज में लगा दिया है। अब body में आपको जब मैं टच करके दिखाऊंगा तो देखिए यहाँ पे 14 वोल्टेज हमें शो कर रहे हैं। अब मैं ये कहीं पे भी आपको टच करूंगा तो 14 वोल्टेज मुझे मिलेंगे। और लास्ट में मैं आपको बैटरी के terminal में जोड़ के दिखा देता हूँ तो यहाँ पे मुझे 14 वोल्टेज मिल रहे हैं। यहाँ मिलने हमें 12 वोल्टेज चाहिए क्योंकि अभी Car मेरी स्टार्ट है, इसलिए यहाँ 14 वोल्टेज आ रहे हैं। तो ये थी मेरी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए। कभी भी बैटरी पे काम करिएगा तो ठंडे दिमाग से काम करिएगा। video अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, चैनल का कंटेंट पसंद आता है तो सब्सक्राइब करिए, कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करिए। मिलते हैं अगली video में।